आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे हर्ब्स ग्रिल्ड फिश ये मच्छी का नाम है रेट स्नापर्स आप क्लोज अप से देख सकते हैं तो इंग्लिश में इसे रेट स्नापर्स बोलते हैं आप अपनी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं इस फिश को मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए हम आज हर्ब्स के साथ इस फिश को ग्रिल करेंगे एक और रेसिपी ग्रिल फिश की है मेरे चानल में आप वो भी देख सकते हैं ये कुछ डिफरेंट ग्रिल फिश है तो आप एंड तक जरूर देखें हम पहले इसके उपर नमक डालेंगे नमक के साथ ये अच्छे से मैरेनेट करेंगे हम ओके फिर इसके उपर डालेंगे काले मिर्च पाउडर हमें अंदर भी डालना है वरना अंदर मच्छी फीकी रहेगी तो हम कंजूसी मत करें काले मिर्च अच्छे से डालें तो सारे फिश को अच्छे से नमक और काले मिर्च के साथ रब करें अब हम इसका एक हर्ब्स के साथ सॉस प्रिपेर कर लेंगे चलिए हम उस सॉस के इंग्रीडियंट्स देखते हैं एक सप्रेट से बॉल में हम लेंगे तेल लगबख तीन से चार टेबल स्पून अब इस ओयल में मैंने साथ से आठ लसन के कलियां को अच्छे से बारी ग्रेट कर लिया है तो हम इस तेल में डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे लेमिन जेस्ट लेमिन जेस्ट यानि इसका जो चिलका है इसे भी हम थोड़ा सा ग्रेट कर लेंगे ग्रेट करके इस तेल में डालेंगे सिर्फ हमें थोड़ा ही डालना है ज्यादा नहीं अब आट करेंगे लेमिन जूस ये वन फुल लेमिन का ज अगर आपके पास Mixed Herbs नहीं हैं तो आप सिर्फ औरिगेनो और चिली फ्लेक्स भी दाल सकते हैं Mixed Herbs हम लेंगे एक टीस्पून मैंने लिया है एक टीस्पून शेजवान सॉस आपके पास कोई भी हॉट सॉस आपके पास जो भी हॉट सॉस है वो आप इसमें डाल सकते हैं अब मैं डालूंगी बहुत सारा धन्याम पत्ता इन सारे चीज़ों को अच्छे से Mix कर लें आप तीखापन चक सकते हैं अगर आपको तीखापन कम लग रहा है तो आप हॉट सॉस या एक्स्ट्रा चिली फ्लेक्स भी आड़ कर सकते हैं इसमें यह एक कॉंटिनेंटल डिश है आप सब इस डिश को जरूर ट्राइ करें जो हमने सॉस तयार किया हुआ था इसे हम अच्छे से फिश के उपर लगा लेंगे अंदर की और भी लगा लें फिर हमें इसे टर्न करके भी अच्छे से लगाना है इसके जो कट्स हैं कट्स के अंदर भी आप लगाएं यह फिश को भी आप लगाएं हमने दोनों फिश को अच्छे से मसाला लगा लिया है अगर आपको स्पाइस कम दिख रहा है तो आप उपर से पेपर पाउडर या चिली फ्लेक्स एड़ कर सकते हैं तो चलिए अब हम इसे ग्रिल कर लेंगे हम ग्रिलिंग के लिए दोनों रोड्स अन कर लेंगे 200 डिग्री सेल्शियस 30 मिनिट्स के लिए देखे मेरी फिश अच्छे से ग्रिल हो चुकी है अगर आपको ऐसे ही मज़िदार रेसिपीस पसंद आ रहे हो तो मेरे रेसिपीस को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फो वाचिंग अल्ला हाफिज